आइए आपको इस घुरी में कुतिया के छोटे छोटे बच्चे दिखाते हैं। ये कुतिया ब्याह गई है, सात बच्चे लाई है। घुरी गुफा इतनी लंबी बनाई हुई है कि दिखाई भी नहीं देती। कम से कम सात आठ फुट उंडी गुफा बना रखी है इसने। और ये देखिए इसके छोटे छोटे बच्चे, एक दो तीन चार, दो ब्लैक दो सफ़ेद, चार इधर है। और ये देखिए आगे सफ़ेद और ब्लैक आगे तीन और है, सात बच्चे इसके। श्री कृष्ण गौशाला लोहा में ये जो कुतिया है ये बहुत ही वफादार है, गौ माताओं के संग में ही रहती है हमेशा। तो इसको दूध रोटी सारा इसका खाना पीना यहीं पे करते हैं। आज ही ब्याई है। ये आप देख सकते हैं कितने छोटे छोटे बच्चे हैं इसके, कितने छोटे छोटे बच्चे, सात बच्चे लाई हैं। ये देखिए श्री कृष्ण गौशाला लोहा में बहुत लंबी गुफा मतलब घोरी बना रखी है, उसमें भी आई है और सात बच्चे इसके। ये देखिए श्री कृष्ण गौशाला लोहा में छोटे छोटे बच्चे कुतिया के, सात बच्चे हैं। कल ही ब्याई थी।
सामने को देखो,
श्री कृष्ण गौशाला लोहा में गौ माताओं की सेवा के साथ साथ कुतिया की भी सेवा की जाती है, कुत
सामने जरूर बनाओ।
मोबाइल नहीं है तो वहाँ
क्योंकि ये कुतिया बहुत ही वफादार है और गौशाला में आज ब्याह गई है।
ब्याह की
हो ब्याह की कुतिया, तो कुतिया के लिए हलवा बना रहे हैं। ये देखिए ये हलवा कुतिया के लिए बन रहा है। कुतिया को अभी खिलाएंगे हलवा, कुतिया के लिए हलवा तैयार हो रहा है। अध्यक्ष साहब जी हलवा बना रहे हैं कुतिया के लिए
कोसा देख देख रहे
और
खुद ही को वो
कोसा कोसा देख शो कर रहे
सहयोग कर रहे हैं।
हैं
वो ये भी गया कर रे कुटी कुटी को मेलो कुटी जाई ढाका के
अभी गौ गौ Gau mata की रक्षक है कुतिया, Gau mata की रक्षक है ना, इसलिए एल जी भाई पूरा सहयोग कर रहे हैं इसमें कुतिया के लिए शीरा बनाने में।
हलवा
हलवा हलवा ये देखिए हलवा तैयार है।
जा रे जा रे बिम गाल दो वो पड़लो है ना
क्या मैं
चलो अब ले चलो जिमावा।
सिलूरा
कारीगर घना बंदरो तो ना बुला लिया मन।
वाह साहब वाह, वास्तव में सिरा का कारीगर है, बहुत तगड़ा बनाया हो,
हैं कोई तो बंदरो तो बुला लिया, कोई दाफो तो बुला लिया।
बहुत बहुत बढ़िया शिवा बनाया हो। ये देखिए इन छोटे छोटे बच्चों को वह कुतिया को दूध पिला रहे हैं। गुरी में अंदर बैठे हैं सारे, इनको अभी दूध पिलाएंगे। सारे बच्चे गुरी में अंदर बैठे हैं, सफ़ेद और काले दोनों कलर के हैं, चार सफ़ेद और तीन काले, सात। और ये कुतिया बैठी है, बहुत ऊंडी गुफा बना रखी है, छः सात फुट लंबी ये गुफा है। और ये इनको दूध रख देंगे तो यह कुतिया भी इसमें साथ में रोटी भी मिलाई हुई है, तो दूध रोटी खा लेगी। छोटे बच्चे हैं, ये भी दूध पी लेंगे। तो YouTube channel S M S Loha को सभी subscriber लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।